सावनेर थाना अंतर्गत पाटन सावंगी में दिल दहलाने वाली घटना, शराब पी कर घर में मारपीट करने वाले पिता के बेटे ने की हत्या। सावनेर तहसील के पाटन सावंगी में बेटे ने ही पिता की हत्या कर दी। पुलिस ने आरोपी बेटे को गिरफ्तार किया है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक घटना पाटन सावंगी के सद्भावना नगर डब्ल्यूसीएल कॉलोनी की है। यहाँ की निवासी फिरियादी विनीता तिलेकर उम्र तिरालीस साल ने घटना की रिपोर्ट सावनेर पुलिस स्टेशन अंतर्गत पाटन सावंगी चौकी में दर्ज कराई। रिपोर्ट में कहा गया कि फिरियादी का पति घनश्याम तिलेकर उम्र सैतालीस साल रोज शराब पीकर घर आता था। वह शराब के नशे में दोनों बेटों कुंदन तिलेकर उम्र 20 और करण तिलेकर उम्र 12 से गाली गलौज और मारपीट करता था। घटना के रोज भी फिरियादी का पति शाम को शराब पीकर घर पहुंचा। वह शराब के नशे में घर का सामान, कपड़े इधर उधर फेंकने लगा। घर में बने पूजा स्थल में भी तोड़फोड़ की। उसके बाद फिरियादी से मारपीट करने लगा। बताया गया है कि मारपीट के दौरान उसके पति और बेटे आरोपी कुंदन तिलेकर उम्र 20 से धक्का मुक्की हुई। इस दौरान बेटे ने पिता को मुक्के से मारा, लकड़ी से सिर और पीठ पर वार किया। उसके बाद लकड़ी की दीवान पर पटक दिया। इससे उसके पति घनश्याम की मौत हो गई है। फिरियादी की रिपोर्ट के आधार पर सावनेर पुलिस स्टेशन में आरोपी के खिलाफ भानवी की धारा 302 के तहत प्रकरण दर्ज किया गया है। आरोपी को गिरफ्तार कर आगे की जांच थानेदार मारुति मुरुक के मार्गदर्शन में सहायक पुलिस निरीक्षक निशांत फुलेकर कर रहे हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मृतक घनश्याम नशापान करने का आदी था तथा नशे की हालत में वह हमेशा ही अपनी पत्नी और बच्चों को मारपीट कर घर का सामान फेंक फाक करना और उसकी आदत थी। घटना के दिन भी वह नशे में धुत होकर घर पहुंचा और घर का सामान फेंकने लगा। उसे ऐसा करने से रोकने पर वह हमलावर होकर पत्नी और बच्चों को पीटने लगे। ऐसे में ही उसी के बड़े बेटे कुंदन के साथ भी भिड़ गया। दोनों में हुई हाथापाई के चलते शराबी पिता पर बेटे भारी पड़ गया। बेटे के हाथों जन्मदाता पिता की हत्या हो गई। शराब की लत में हंसता खेलता परिवार देखते ही देखते उजड़ गया। पिता का अंत और बेटा जेल के सलाखों के पीछे। INBCN NEWS के लिए सावनेर किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।